हल्क के साथ हुआ सबसे ज्यादा दर्दनाक इंसिडेंट क्या है जानते हो हल्क दा एंड कॉमिक सीरीज में एक फ्यूचर जहाँ पे सारे इंसान एंड इंसानियत खतम हो चुका है सिर्फ हल्क है जो दुनिया में रहने वाला लास्ट लिविंग बींग है हल्क के इम्म्यूनिटी के वज़े से सिर्फ हल्क न्यूकलियर बॉम के रेडियेशन को सर्वाइब कर लेता है पर बैनन डिप्रेशन में रहता है क्योंकि इस दुनिया में और कोई नहीं है वो सिर्फ अकेला है अपने बीते हुए कल के यादों को बार बार दोराता है बट हलक का ये eternal loneliness कुछ भी नहीं था जो उसके साथ होने वाला था वो इससे भी बत्तर था क्योंकि सकार प्लैनेट से आया हुआ flying creatures हलक को खाने के लिए उस पे हमला कर देते है एंड हलक कितना भी fight कर ले in the end conscious रहके unbearable pain सहन करने के बाद उसे अपना दम तोरना परता था क्योंकि वो सारे creatures मिलके हलक को जिन्दा खा जाते थे एंड हलक के immunity के वज़े से हलक कुछ मिंटों में फिर से normal हो जाता था पर जिन्दा होने का फाइदा कुछ भी नहीं था क्योंकि वो creatures हलक को जिन्दा खाने के लिए फिर से तयार थे